हालो फ्रेंड्स, वेलकम टो मैं चानल, आज मैं ऐसा इडली बना कर दिखाऊंगी, जो बच्चों के लिए बहुती अच्छा है, हिल्दी है, बच्चे सबजी खाना पसंद नहीं करते हैं, पर इस तरह से अगर आप सबजी बच्चों को दीजिएगा इडली के साथ, तो वो क कुछ बोलेंगे नहीं, एकतम बण्या से, बीना कुछ बोले, खालेंगे और पसंद भी करेंगे, आज मैं 15 वेजिटेवल इडली बना के दिखाऊंगी, इसलिए, नॉर्मल इडली का जो बैटर है, वो मैं ले ली हूँ 15 के लिए, और इडली का बैटर मैं बनाना, इसमें देना सही नहीं समझा, समय बरबाद होगा, अगर आप लोग चाहें, तो मैं लिंक दे दूगी, डिस्क्रिप्शन वाक्स में देख लीजेगा, पहले मेरा पोस्ट किया हुआ है, थुड़ा मैं तड़का लगा दूंगी, इडली का बैटर में, इसलिए, एक कलचुल गैस यस पर चड़ा के उसमें एक चम्मच सरसो के तिल डाल दी, और उसमें एक चम्मच साबूत सरसो, और दो तीन मैं लाल बिर्च तोड़कर डाल दी, और करीब, 12 अगरीब पता उसमें चटका कर, पहले दिसे ठंडा कर लूंगी, यह तडका नहीं है, इसलिए मैं ठंडा करक उसके बार मिलाओंगी इल्ली का बैटन में, इसलिए इल्ली का बैटन में ये शबी मसाला में डाल दी, अब मैं जितना भी छोटा-छोटा सबजी काट कर रखी थी, ये बींस मैं करीब तीन चमच बींस एकदम बारी काट कर रखी थी, और एक बड़ा सा गाजर को मैं कदुक बसके रखी थी और दो चमच हरा धनिया उसी भी मैं काट कर रखी थी उसे भी डाल दी हरी मीच इसमें डाला जा सकता है पर मेरे घर में बच्चे हैं इसलिए मैं हरी मीच नहीं डाली अब इसे अच्छे से एक दम मिक्स कर लेना होगा सबजी और बैटर हम लोग का मिक्स हो गिया है और तयार है अब चलते हैं इडली बनाने एक बड़ा सा पतिला मैं गैस पर चड़ा दे उसमें एक ग्लास पानी डाल कर अब खौलने के लिए छोड़ दूँगी दूसरे तरफ मैं इडली का जो च्छाच है उसमें तेल थोड़ा थोड़ा प्रश कर ले रही हूँ जैसे इडली का बैटर नीचे लगेना अच्छे से निकल कर आ जाए अब दिखिए बैटर को मैं भर दे रही हूँ च्छाच में ज्यादा भरना नहीं है सिर्फ लेबल तक भरना है क्योंकि ये फूल जाता है टोटल बारा एड़ी के लिए तीन-तीन करके चार स्टेज पर ये एड़ी का छाँच है वो मैं लगा दी अब मैं देखिए पतिले के अंदर मेरा पानी एकदम खौल रहा है उसके अंदर डाल कर सेट कर दूंगी पानी उतना ही भरना है जैसे कि नीचे पोर्षण का जो इटली है वो पानी के अंदर ना डूब जाए अब मैं धकन लगाकर दस से बारा मिनिट ऐसे ही रख दूंगी 10-12 मिनिट में मेरा इडली एकदम तयार हो जाएगा देखिए बारा मिनिट पान अगया है मैं निकाल ले रही हूँ क्योंकि मेरा इडली एकदम रेड़ी हो गया है सबी छांच का लेयर को मैं निकाल कर इस तरह से छोड़ दूंगी तीन-चार मिनिट थोड़ा सा ठंडा होने का बाद इडली निकलने में आसानी होता है सबी इडली को मैं एक पतला चमज के जरिए निकाल के रख ले रही हूं सबी इडली अब मैं इडली को प्लेट आउट कर दी हूं इसके साथ नरियल का चत्ली एक कटरी में डाल के आप इसे परोज सकते हैं और इडली एकदम फुरफुरा बना है बहुती टेस्टी बना है देखिए एक इडली को मैं तोड़ कर दिखा रहे हूं अंदर कितना कलरफुल लग रहा है गाजर और उसके साथ हरा हरा बीन्स और हरा धनिया बहुती अच्छा लग रहा है इडली बना भी बहुत स्पॉंजी और ये इडली खाने में भी बहुत तेस्टी लगेगा ओके फ्रेंड्स आज यहीं पर सबात कर रहे हूँ मेरा वीडियो आपको अगर ये इडली का रेसीप पसंद आए तो एक लाइक दबा के सब्सक्राइब कर दीजेगा और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी दबाना मन फूलिएगा क्योंकि अगर वो नहीं दबाईएगा तो मेरा अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास नहीं पहुंचेगा ओके फ्रेंड्स आज यहीं तक बाई नमस्कार